कि अज़र नमस्कार चंद्रा इंस्ट्यूट के यूटूब चैनल में आपका वागर्ण तेरा नाम स्टिपी मित्रा है अज हम देखेंगे अपना दूसरा टॉपिक जिस टॉपिक का नाम है अक्षांस और देशांतर आये देखते हैं अक्षांस और देशांतर क्या होता है इत्रों प्रथभी को समझने के लिए हमने दो चीजों की रचना की देखेंगे एक तो है ग्लोब और दूसरा है मानचित ग्लोब और मानचित्र जाओर हम प्रथभी को समझने की कोशिब करते हैं शहरै आपने देखा होगा कि की स्फलब का आता है प्रिथभी अपने बीच में थोड़ा उभरी हुई है और सीरे की ओर यानि ध्रों की ओर थोड़ी चप्ती है इसलिए प्रिथभी को समझना थोड़ा कटिन है तो दो चीजें हम समझने के लिए बचना किये हैं ग्लोब की और दूसरा मानचित ग्लोब में आप चुकी आपने वो रिखाएं आप ये अंफूर रिखाओं को देखें इसरी को series रिखहएं आप ड्रीया को देखी एक अतरी तो इस्यज्मन दें मोंjak學ा कि जाता है को संसे चुक्तaison के अश्रू ऑफ्र होता है और सरूंतर पर पहुंए कि लुए और होता है टेकिन इस को स्तमझने से पहले थोड़ा Sahot को संगते हैं। जब भी हम किसी मानचित्र को देखी थे हैं तो मांचित्र के का इंट पनी सामरे रख लैते हैं Annika कि टिटें और उपर हमारा नौठ कहलता है नीचे वलडा भाग हमारा नहीं पस्किन कारता है, नाहीजी तरफ और भाईंचिर वाला भाग हमारा विश्केन पस्किन कारता है। करें जाता है यह यह इन्हें इस गोले को पीचो बीच कर दो अधाने दो भागों में विभाजित कर दिया जो इपाजित करने वाली रीखा है है कि अब ट्रत्रम आता है नाम भूभी है अब ये विभाजित वाली रेखह देख रहे हैं आप इस गोल लाकार यानि प्रतभी या। कि असी लिए इस दो है कि कि कले साधा है तो होता है अब प्रत्वीच जी बात आघाम का अब ज्यान दीजिगए इस रेखा के यदि इस कि इसका उत्र आजाएगा है कि रहा खागे सब्सक्राइए में इसे इसलिए इसे उत्तर प्लास गोले का आधा भाग है यहां दिजेगा यह गोले का आधा भाग है इसलिए गोला है उसका आधा भाग है याणि बुद्तरी गोलार्थ कराता है इस रेखा कि जो डक्षिन वाला भाग है हुआ दा यह भाक सकते हैं और यह भी को लिए अधा है इसलिए इसे दशनी घुलार्द कर लाता है ज़ो भूमाध रिखा कि र दक्षिनवाला भाग है वो झालाता है अब इसको यूँदि हमें ऑ़ ग्लोब मान ले एधि हम इसको एक ग्लोब मान ले क्योंकि पृषबी को समझने के लिए हमने ग्लोब और मानचे व्याथनør आगा तो पहले ग्लोब को देखे और यह ब्रित्त सबसे बड़ा होगा इसलिए पूशा जाता है कि सभी पर सबसे बड़ा ब्रित्त कौन सा बनता है तो आपका क्या उतर हो जाएगा घुमत ध्रेखा का जो ब्रित्त बनता है वह पर सबसे बड़ा ब्रित्त है अब यहां से उपर के और जाएंगे तो बृत्त हमारा चोटा बनता जाएगा और जब सबसे चोटे भाग पर जाएंगे यहां पर जो ध्रूग के रूप में हैं जिसे हम पुतरी ध्रूग कहते हैं कि एक ब्रत नहीं है। इसलिए इसे ब्रत नहीं मानते हैं इसी तरीके से दश्णी ध्रूग भी there— इसलिए उसे ब्रत नहीं मानते हैं जाता अब कि खोड़ा-सई भी आपको बतादे चले हम आरि pets पूरव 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 गुम रही है तो निट गुम्ती है एक तो अपनी धूरी पर घूम रही है और दूसरा वा घूमते अपनी धोरी पर घूमते हुए भी सूरे का चक्तर लगा रही है अपनी धूरी पर भी घूम रही है अपनी धूरी पर घूमने मुझे चौवीस घंटे का समय लगता है इसलिए हमारे यहाँ एक दिन कितने घंटे का होता है या 365 सही एक वटे चार दिन को होता है। यानि अक्षांस की रिष्णा प्थवी के जलवाई को समझने के लिए की गई है और देशांतर की रिष्णा की गई है प्थवी पर समय को समझने के लिए। तो सबसे पहले हम अक्षांस को देखेंगे कि अक्षांस क्या होता है। कि अक्षान से रिखाएं कि यहां आपको ध्यान देना है यहां रेखा सब्द चुंकि रेखा मानचित्र परकी जाती है जैसे हम एक मानचित्र बना दिये आपने देखा भी होगा मानचित्र को यहां तो है यहां भी जिरी प्र dar See हैं ज्याजार के सबिने साथ सर्की ज्यान देने देखाने द्याचित्र सब्सक्रूट हीए जब भी आप आप से अक्षान्त रेखा के बारे में पूंचा जायै तो इसका मतलब है कि आप से ग्लोब के बारे में जानकरी जाता इसको थोड़ा सा अंतर समझेगा कि आप से रेखा के बारे में जानकारी पूछी जा रही है कि अक्षांस रेखा की पहले चर्चा करेंगे इसके बाद अक्षांस ब्रित्तों की चर्चा करेंगे एक मानचित्र हमने बना दिया है जैसा आपने मानचित्र में देखा भी होगा इस तरीके से जिवारी मानचित्र आप लेते हैं इस मान कित्र के बीचों बीच की जूरेखा है यह हमारी भूमत है कि बहुतर वाला भागी हमारा उट्ण रिगुलार दो गया और इस के डक्षिन वाला भाग हमारा दक्षिन रिगुलार दो गया कि इस प्रिखा अख्षाण सरेखा तो अख्षांसरेखा परिवासा भी लग सकते हैं कि अपर पनिक मानचित्र पर ऐसी कालपनिक रेखाएं जो भूमध रेखा के समानांत पस्चिम से पूरो क्योर एक सो ग्यारा किलिम्टर के नतराल पर खेची गई है मानचित्र पर ऐसी कालपनिक रेखाएं जो भूमध रेखा के समानांतर पस्चिम से पूरो क्योर कीची गई है कालपनीक रेखाएं यह कालपनिक के कालपना, मानकित्र की मानकित्र की दूरीत है कि आछ पर और आखर अंधराल पर ऐसी कि रेखाएं की मानकित्र पर 1000 में पर ‫दूरी के जाती हैं अक्षा अंक्रेखाएं के ज़ए उत्तरी गुलार्थ में इनकी संख्या 90 होती है कि उत्तरी गुलार्थ में यानि 90 रेखाएं उत्तरी गुलार्थ में इसलिए भूमध्य रेखा को जीरो डिगरी अक्षा सरीका भी कहा करते हैं इसी प्रकार 90 रेखाएं जक्षिनी रेख गुलार्थ में हैं 90 रेखाएं उत्तरी गुलार्थ में 90 रेखाएं दक्षनी गुलार्थ में हैं तो 90 और 90 कितनी हो गई नब्बे और 90 पुल कितनी हो गई एक्षांस रेखा होती है जब हम उसको भूमध रेखा को भी ऐक्षांस रेखा मान लेते हैं क्योंकि जैसा इत्ता इक अक्षांस रेखा रेखा तो इसमें एक संख्या हो जाती है बढ़ कर एक तो यह जो कि यह आप जोगा लेका पूंच रहा है कि मुखा तर पर कितने अच्छान सरे तनी जाती है। तब आपका उतर हो जाएगा नबे और नबेक तवस्ती पस एक उमध रेखा यानि जीरुव अक्छांस रेखा अकूल मिलाकर एक तो इक्यासी रेखा अब इनका निधारण हम किये हैं समय के उसरी इनका निधारण हम ने किया है जलवाई को समझने के लिए तो हम इसको अब ग्लोब पर देखेंगे कि ग्लोब अप्र कैसे अक्छान सब्सक्रांड वनका यहिर यह मानुपित में मिलकर एक रेखा ना अब देना होका लिए हम से अक्षानस रेखा के बारे कि जानकरी शुछाता है इसका मतलब मैं इसका मतलब है कि हम से GLOBE के बारे में जानकारी जाते हैं तो GLOBE एक GLOBE बना देते हैं कि हमने GLOBE बना दिया एक GLOBE बना दिया यह हमने भूमद हे रिखा बना दी भूमद भूबा भूडा सा हम बताना चाहेंगे कि हमारी प्रित्वी अपने अक्ष पर साढ़े 23 डिग्री जुकी हुई है कितने डिग्री जुकी है कि साढ़े 23 डिग्री जुकी हुई है कि हमारी प्रित्वी अपने अक्ष पर साथे 23 डिग्री जुकी हुई है यदि साथे 23 डिग्री जिक्री न होती तो हमारा जो उत्तरी उलाद में उत्तरी धुरू होता तो हमारे यहां होता है यानि वो चीक 90 डिग्री पर होता है लेकिन थोड़ा सा जुका होने के करण तो हमारा नार्थ पोल यानि की उत्तरी धुरू यहां नहों करके 23 डिग्री जुका हुआ है यानि थोड़ी सी तभी आक्ष पर कितने अंस चुकी हुई है तो क्या उत्तर होगा आपका कि अब ध्यान देजिएगा यहां से दो कोश्चन बराबर पूंचे जाते हैं उसको आपको ध्यान रेक्टना होगा पहला यह है कि प्रखभी अपने अक्ष्च पर कितने यंस जुकी हुई है तब आपका उतर सीधा सा हो जाएगा लेकिन कभी इसी प्रस्ण को घुमा कर पूँच देता है और तब हम पुड़ा सा अश्चर में पढ़ जाते हैं लेकिन उसको हमको समझना होगा दूसरा कोश्चन यह पूचा जाता है कि अपने अक्ष्च पर कितने अंस का कोण बनाती है तब हमको इस कोण के बारे में नहीं लेकिन नब्य डिग्री में निकाल देंगे यह बचेगा साथे शाचर दिग्री यह पूचा जाया कि अपने अक्ष्च पर कितने अंस का कोण बनाती है तब आपका उतर हो जाएगा मानचित्र में आपने देखा था कि उत्तरी गुलार्ज में कुल नब्य रेखाए होती है इसलिए नब्य और नब्य एक सवस्य के देखा कुभी हमता मिल करने तो मानचित्र पर कुल 181 अक्ष्चांस रेखाए हैं लेकिन ग्लोब में थोड़ी इस्टिती अलग है ग्लोब पर्झ्स सबसले बड़ा ब्रित बंता है इस्के ऊपर जो ब्रित बनते हैं इस तरीके से घूमता जाएगा एक Ramadan जाएगा और जैसे-जैसे जैसे हम ऊपर के उर-चले जाएंगे प्रित हमारा चोटा ब्रित हमारा चोटा होता जाएगा और नार्थ पोल यानि कि नार्थ पोल यहां पहुंचते पहुंचते यह प्रित में होकर एक प्वाइंट हो जाता है और प्वाइंट होने के करण यह प्रित नहीं हो जाता क्योंकि ब्रित होने के लिए तरिज्जा की जरूरत होती है और बिंदु में कोई तरिज्जा नहीं इसलिए यहां यहां नहीं किना जाएगा इसलिए यहां 79 बित बनते हैं यहां 89 बित ही बनते हैं यह यह नब रेखाएं मानचतर में बनती हैं नव्य नव बन करके नवाती बृत्त ही उत्तरी गुलार्थ में बनते हैं। इसी तरीक से दक्षणी गुलार्थ में भी दक्षणी धुरू यहां पर है और यह नव्य बृत्त यहां भी बनते हैं। पर यहां नवाती बृत्त यहां भी बनते हैं। तक्षणी धुरू ब्रित्त नहोकर एक बिंदु के रुप में हैं इसलिए यहां भी 89 ब्रित्त ही बनते हैं अब आप से पूछेगा कि ग्लोब पर कुल कितने ब्रित्त बनते हैं तो इधी रेखा होती मानचित्र होत पुछता तो आप बता देते कि 90 रेखा इधर हैं गुमद रेखा साइथ कुल एक सवक्यासी रेखा हैं लेकिन आप से पूछा जाएगा कुल कितने ब्रित्त बनते हैं तो जब ब्रित्त बनेगा तो आपको नार्थ पोल और साउथ पूल कुल निकाल देना होगा यानि 89 ब्रित्त पुतरी गुलार्ज में और 89 ब्रित्त लक्षणी गुलार्ज में कुल कितने ब्रित्त हो गए 89 और 89 आप जोड़ दीजिए 178 यानि पुल 118 अप्षांत ब्रित्त गुलोब पर बनते हैं यह हम घुमध हरेखा को भी समें सामिल कर दें तो प्लस लं कर देंगे इसी में ब्राबर 179 गुमध हरेखा सहीज पुल 179 ब्रित्त जब आप यहां आप से पूछा है यहां आपको ध्यान रखना होगा यदि अच्छांस रेखा पूछेगा तो आपका वज 1180 हो जाएगा भूमध रेखा सही और भूमध ब्रित सही यदि आप से पूछता है कि कितने अच्छांस ब्रित के बनते हैं तब नार्थ पूल और अब दूसरी चीज़ हम देखते हैं कि इन अच्छांस ब्रितों की या अच्छांस रेखाओं की रचना क्यों की गई है इसको समझे है हमने बताया था शुरुआत में ही कि अच्छांस रेखाएं या अच्छांस ब्रितों की रचना जलवाई को समझने की क्यों है कैसे कि कि ओधर देने की वास्ट के करति चारों गूम रही है तो भूमने के मिन Выक्लाइब होगा पीछे को दोटा है कूँरे गूम यह थे आरे णिद ai लेखा रीघ्वा गांग कि लिगरी शार तो लगवण साल वर गूमध हर्खा पर तो क्या प्रोमस्क्रा भूम्ध हरे तरी विल्किता बदलती रहती है तो कभी कुछ भाग उत्तर वाला सामने अजया जाता ब गॐस्तर की इसकी सामने आती है कि इते को अश्री के सामने आता है इसको यह स्थिए कन थे लए गए साधे 23 गूंते हुए स्पूरी की किलने उत्तर में साधे 23 दिग्री तक सामने आती है इसी प्रकार 23 दिग्री दक्षिन तक भी आती है साधे 23 दिग्री दक्षिन करकाए हमने नर्ट और साउस सामने आता है कभी यह होते 3 डिग्री तक भी सामने आता है कभी यह भाग सामने आता है कभी यह आप तही हतक है डिंजर के दिखूम्ते हुए जो साथी थीज़ों यूट्तै बिखुम्टे मेरे और साथी तई सीमा अतिम है आती है इसको में कहते हैं मगर इंट्रफिक अपिर्टर कि यंदि jeżeli उत्तरें अख्छांस वाली रेखा को हम करक रिखा कहते हैं और am स्पीए कणें अधिमट्र हर थे कोलैंट हैं अंधु मदध है कि सूरी हुआ कि करता राता है कि आदके अरानिद करक्रेखा के बीच पर रहे इस नहीं जैसे जैसे सूर की किर्णे तिर्शी पढ़ती जाएंगी तापमान कम होता जाएगा सूर की किर्णे तिर्शी होती जाएंगी वैसे वैसे तापमान कम होता जाएगा और जैसे जैसे तापमान कम हो जाएगा जलवाई बदलता जाएगा कि आप जानते हैं कि जलवाई करने धन तापमान से होता है जहां तापमान अधिक है इसके कुछन कटड़ बन भी तरीके से हमने अक्षांस की रचना की है जलवाई को समझ में तो दमित्रों यह हुआ अक्षांस आपको जो कुछन नहीं आये होंगे आप कमेंट करिएगा हम आप उसका उस्तर देनी की कुसिस करेंगे और मुझे विश्वास ते कि आपको अच्छांस पूरी करेंखे से समझ में आ करा हमाने हुआ है